हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए Veg Sandwich और वेज टोस्ट की रेसिपी लाई हूँ, जो बनाने में बहुत ही आसान और खाने में बहुत ही स्वादी और ये किसी भी समय हम सुबह के ब्रेकफास्ट हो या शाम का नाश्ता हो, उसी समय हम खा सकते हैं और अपने मेहमानों को भी खिला सकते हैं। और बच्चे तो ये खाकर बहुत ही खुश हो जाते हैं। इसके लिए हमने वेजिटेबल्स को आलू उबाल के रखा था, उसको मैंने गोल काट लिया है और क्यूकम्बर थी उसके भी मैंने गोल गोल पीसेस कर लिए। बटर लिया है, चाट मसाला, टमाटर और ऑनियन और बीट, और आप कौन सी भी शिमला मिर्च भी आपके पास अवेलेबल हो वो भी ले सकते हैं, पनीर के पीसेस हो वो भी ले सकते हैं। और इसके लिए मैंने ग्रीन चटनी भी बना ली है, तीखी होनी चाहिए चटनी थोड़ी। अब मैंने ब्रेड के फोर पीसेस लिए हैं जिस पर मैंने बटर स्प्रेड किया है। अच्छी इन ब्रेड पर हमें अच्छी तरह से बटर स्प्रेड कर देना चाहिए, जिससे टोस्ट का या सैंडविच का टेस्ट बढ़ता है। इसे हम एक साइड से ही बटर लगाएंगे। बटर खाने में भी हेल्दी होता है और इसका स्वाद भी बहुत ही अच्छा होता है। जब हमारा बटर स्प्रेड हो जाए अच्छी तरह से, तब हमें इस पर दो स्लाइस पर पहले हमें चटनी स्प्रेड करनी चाहिए। अगर इस पर आप उसी समय भी टमाटो सॉस भी लगाना चाहें, केचप, टमाटो, तो वो भी आप लगा सकते हैं। इससे और भी स्वाद बढ़ता है। इसके ऊपर फिर हमने फोर पीसेस या आप भले छोटे-छोटे पटेटो के जो हमने पीसेस किए थे वो रख सकते हैं। और इसके ऊपर क्यूकम्बर, जो भी हमने वेजिटेबल्स काटी थी आप वो उसके ऊपर डाल सकते हैं। इसके ऊपर चाट मसाला भी थोड़ा डालिए जिससे इसका स्वाद और बढ़ेगा। टमाटो इसके बाद हमने लगाया है, बीटरूट फिर रखेंगे, ऑनियन रखेंगे। अगर आप शिमला मिर्च, कैरेट, जो भी आपको वेजिटेबल पसंद हो आप वो भी Veg Sandwich या वेज टोस्ट में डाल सकते हैं। सैंडविच या वेज टोस्ट हल्का फुल्का नाश्ता है और आजकल हर किसी घर में शाम के समय न बच्चों को भी नाश्ता चाहिए ही होता है, तो आप ये आसानी से उसे घर में बना सकते हैं।
अच्छी तरह से जब भी हमने ये सामान, ये डाल दिए वेजिटेबल्स, उसके ऊपर फिर हमने जो चटनी लगा के सैंडविच रखी थी वो डाल के अब हम उसे चाहें तो टोस्ट के रूप में भी कर सकते हैं, चाहे तो आप ऐसे भी सलाद सैंडविच करके भी खा सकते हैं। मैं वेज टोस्ट भी कर रही हूँ, बना रही हूँ। इसे हमें बटर लगाकर दोनों साइड से थोड़ा ब्राउनिश, गोल्डन ब्राउनिश कलर करने का है, ज़्यादा इतना नहीं सेकना है। गोल्डन ब्राउन कलर आने के बाद हमें इसे एक प्लेट में उतार कर इसके फोर पीसेस या सिक्स पीसेस आप जैसे भी चाहें कट कर सकते हैं। इसके ऊपर आप मायोनीज़ भी डाल सकते हैं, जो आजकल बहुत ही बच्चों को पसंद है। इसके ऊपर आप चीज़ या पनीर जो भी आपको अच्छा लगता हो वो भी आप कद्दूकस करके डाल सकते हैं। इसके ऊपर फिर आप थोड़ा सा चाट मसाला और चटनी या सॉस जो भी आपको अच्छी लगती हो, केचप, टमाटो, वह भी आप डाल सकते हैं। अब हम दूसरी सैंडविच की भी तैयारी कर रहे हैं। उसमें भी हम उसी प्रकार से ही वेजिटेबल्स डालकर उसे हम ऐसे ही सैंडविच के रूप में ही परोस रहे हैं, जो खाने में बहुत ही स्वादी लगती है। अगर आप बटर कम लगाना चाहते हो या स्किप करना चाहते हो तो आप स्किप भी कर सकते हो। इस प्रकार से हमारी Veg Sandwich और वेज टोस्ट दोनों तैयार हैं। आप भी अपने घर में दोनों का मज़ा लीजिए, जो बनाने में बहुत ही इजी है और हल्का फुल्का नाश्ता है। और मेहमान को भी हम ये Veg Sandwich या वेज टोस्ट खिलाएंगे तो वो भी खुश हो जाएंगे। चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, लाइक और प्रेस का बटन ज़रूर दबाइए और बेल आइकन को भी प्रेस ज़रूर कीजिए। आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आपकी कोई डिमांड हो किसी भी रेसिपी की तो आप मुझे ज़रूर कमेंट या शेयर करके ज़रूर हमें बताइए, मैं उसे बनाने की पूरी कोशिश करूँगी। Thank you.